दोस्तों, आज की वीडियो में डिस्कस करूंगी बायर के fenos quick insecticide के बारे में। इसमें टेक्निकल कंटेंट कौन-कौन से हैं, किस तरीके से काम करता है, यानी कि मोड ऑफ एक्शन क्या है, कौन-कौन सी फसलों में कौन-कौन से इंसेक्ट को कंट्रोल करता है, बेस्ट रिजल्ट के लिए आपको किस तरीके से इसका इस्तेमाल करना चाहिए, कॉम्बिनेशन, प्राइस, डोज, संपूर्ण जानकारी आज की वीडियो में डिस्कस करूंगी, तो लास्ट तक आप जरूर बने रहें। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Anita Singh, आप देख रहे हैं आपका अपना YouTube channel Indian organic journey. दोस्तों, वीडियो शुरू होने से पहले चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि इसी तरीके की नॉलेजफुल जानकारी आपको सबसे पहले मिलती रहे।
बायर के fenos quick insecticide में टेक्निकल कंटेंट आता है Flubendiamide 8.33% और Deltamethrin 5.56% SC फॉर्म में ये आता है, यानी कि सस्पेंशन कंसंट्रेट लिक्विड गाढ़ा सा ये होता है। बायर के फेम नाम के insecticide में टेक्निकल कंटेंट आता है Flubendiamide और डेसिस जो कि बायर का ही आता है उसमें Deltamethrin आता है। तो बायर ने फेम और डेसिस इन दोनों के टेक्निकल कंटेंट को मिला करके fenos quick insecticide बनाया है। इसके मोड ऑफ एक्शन की बात की जाए तो Flubendiamide राइनोइड ग्रुप का सिस्टमिक insecticide होता है जो कि कीटू के नर्वस सिस्टम पे और मसल्स पे यानी मांसपेशियों पे अटैक करके इंसेक्ट को पैरालाइज करता है, जिससे कि इंसेक्ट चल फिर नहीं पाते हैं, खाना नहीं खा पाते हैं और इस तरीके से इंसेक्ट को कंट्रोल करता है। Deltamethrin सिंथेटिक पायरेथ्रोइड ग्रुप का insecticide है जो कि कॉन्टैक्ट insecticide है। इसमें कॉन्टैक्ट प्लस इंजेक्शन एक्शन आता है और ये भी कीटों के नर्वस सिस्टम पे अटैक करके इंसेक्ट को कंट्रोल करता है। कौन-कौन सी फसलों में fenos quick insecticide को आप इस्तेमाल कर सकते हैं? तो मिर्च, टमाटर, गोभी, चना, बैंगन। बैंगन में दोस्तों फ्रूट बोरर, शूट बोरर की समस्या बहुत ज़्यादा आती है, तो ये बहुत ही इफेक्टिव insecticide है उनके लिए। गोभी में भी लट का प्रकोप, कीटों का प्रकोप बहुत ज़्यादा होता है, चाहे फूल गोभी है, पत्ता गोभी है, सभी में आप इस्तेमाल कर सकते हैं। कपास, कपास में बॉलवर्म, पिंक बॉलवर्म की समस्या बहुत ज़्यादा आती है, उसके लिए बहुत इफेक्टिव है। धान में स्टेम बोरर और लीफ फोल्डर की समस्या बहुत ज़्यादा आती है, उनको बहुत अच्छे से कंट्रोल करता है। सोयाबीन है, अनार, अंगूर, इस तरीके से बहुत सारे आप फसलों में और बागवानी के सभी प्रकार के फ्रूट्स प्लांट्स में आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। कौन-कौन से इंसेक्ट को ये बहुत ही इफेक्टिव रूप से कंट्रोल करता है? तो पिंक बॉलवर्म की समस्या बहुत ज़्यादा आती है, जैसा मैंने बताया कपास की फसल में, तो बॉलवर्म्स को ये बहुत अच्छे से कंट्रोल करता है। उसके साथ ही फ्रूट बोरर, शूट बोरर को कंट्रोल करता है। स्टेम बोरर है, leaf folder, diamond back moth, pod borer, beetles, white fly, फ्रूट फ्लाई, इस तरीके से बहुत सारे एक साथ इंसेक्ट को कंट्रोल करता है। प्राइस की बात की जाए तो 100 ml की बोतल 250 ml, 500 ml और 1 लीटर की बोतल भी मार्केट में अवेलेबल है। 100 ml लगभग 360 से 400 रुपए के समथिंग ये मार्केट में अवेलेबल हो रहा है इस समय। और 250 ml की बोतल पे एमआरपी है बारह सौ पचास रुपये और लगभग ये 1000 के समथिंग मार्केट में अवेलेबल हो जाता है। दोस्तों प्राइस थोड़ी अप डाउन हो सकती है। इसकी परफेक्ट डोज होती है आधा एम एल पर लीटर के हिसाब से घोल तैयार करके फसलों में स्प्रे करना होता है, यानी कि एक एम एल दो लीटर पानी में आपको मिक्स करके स्प्रे करना है। एक एकड़ के लिए 100 एम एल की जो बोतल आती है ये सफिशियंट होती है। 100 एम एल दो सौ लीटर पानी में आपको मिक्स करके स्प्रे करना होता है। रेन फास्टनेस इसका डेढ़ घंटे का है। अगर स्प्रे के बाद में डेढ़ घंटे तक बारिश नहीं आती है तो इसका बहुत अच्छा रिजल्ट देखने को मिलता है। कॉम्बिनेशन की बात की जाए तो दोस्तों मोस्टली जो फंगिसाइड है इन सभी के साथ में मिला करके आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। insecticide मिलाने की आवश्यकता नहीं होती है क्योंकि ये already systemic plus contact insecticide है, तो इसके साथ में अन्य कोई insecticide की आवश्यकता नहीं रहेगी। सावधानी जरूर ध्यान रखनी है दोस्तों, फ्लोरिंग स्टेज में इसका इस्तेमाल करने से बचना चाहिए क्योंकि ये हनी बी के लिए हार्मफुल है। इसलिए आप इसका इस्तेमाल अगर करना चाह रहे हैं किसी भी क्रॉप में तो फ्लोरिंग स्टेज से पहले करें या फिर फ्लोरिंग स्टेज के बाद में करें। फ्रूटिंग स्टेज में आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। और सेकंड सावधानी आपको ध्यान रखनी है, इसका इस्तेमाल शाम के समय ही करें, इवनिंग के समय आपको इसका इस्तेमाल करना है फसलों में। रीशेड्यूल एक्टिविटी है तेरह से पंद्रह दिन तक। अगर मौसम बहुत ही अच्छा है, साफ है, बिल्कुल क्लीन है तो पंद्रह दिन तक भी इसका बहुत अच्छा रिजल्ट देखने को मिलेगा। और अगर मौसम थोड़ा खराब है तो बारह से तेरह दिन तक ये अच्छा रिजल्ट देता है।
इससे रिलेटेड और भी कोई क्वेरी है comment बॉक्स में आप comment कर सकते हैं। जानकारी अच्छी लगी है वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा किसान दोस्तों तक शेयर जरूर करें। धन्यवाद।